नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। 30 जनवरी 1948, पिचहत्तर साल हो गए हैं। आप लोग जानते होंगे 30 जनवरी 1948 को क्या हुआ था। गाँधी जी की हत्या हुई थी। पिछले एक साल से ज़्यादा से आज़ादी के अमृत महोत्सव के गुण गाए जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे सेलिब्रेशन वहीं पे ख़त्म हो जाती है आज़ादी मिलने के बाद। आज़ादी के बाद जो पार्टीशन की जो वायलेंस हुई थी या बहुत ही हिंसक घटनाएँ जैसे गाँधी जी की हत्या, वैसे हुई ही नहीं। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और हम बात करेंगे धीरेन्द्र झा से, जिन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण किताब लिखी है, Gandhi's assassin, the making of Nathuram Godse and his idea of India. हम बात करेंगे पॉलिटिकल कल्पेबिलिटी की। नाथूराम गोडसे और नारायण आप्टे को फांसी तक तो चढ़ा दिया गया, कुछ लोग और जेल में भी रहे थे आ, कई सालों तक। लेकिन एक पॉलिटिकल कल्पेबिलिटी है, राजनीतिक तौर पे कौन उस षड्यंत्र का जिम्मेवार है, उसकी ना सही इन्वेस्टिगेशन हुई है ना पुष्टि हुई है। हम उसी के बारे में बात करेंगे। धीरेन्द्र झा हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक साल हो गई है आपकी किताब को, लेकिन एक बार फिर से एक महत्वपूर्ण किताब के लिए आपको एक बार और फिर से बधाई।
धन्यवाद nilanjan.
सीधा आते हैं। माना गया है कि नाथूराम गोडसे एक लोन रेंजर थे, लोन वुल्फ जो बोला जाता है। दिमाग में उनका आया कि गांधी की हत्या करनी चाहिए। उन्होंने कुछ लोगों को इकट्ठा किया और एक छोटे लेवल पे एक षड्यंत्र रचा और गोली दाग दी। नहीं माना जाता है कि ठीक उसके 10 दिन, 30 जनवरी 1948 के ठीक 10 दिन पहले 20 जनवरी को एक और हमला हुआ था, एक अटेम्प्ट हुआ था। मदन लाल पाहवा को पकड़ा भी गया था। उन्होंने बहुत फेमसली कहा था, जिसको कहा था कि वो फिर आएगा। उसके बारे में इन्वेस्टिगेशंस नहीं हुई कि किसके बारे में बोल रहे थे, अगर वो वाकई उस चीज़ को मीन कर रहे थे या फिर नाटकी तौर पे कुछ कह रहे थे। तो आपने इस पूरे गांधी हत्याकांड, इसकी पॉलिटिकल लिंकेजेस को लेके आपने सालों इस पे शोध किया है। आपके बेसिक फाइंडिंग्स क्या हैं इसके बारे में जरा मेरे को बताएँगे, जो आपने इस किताब में आर्ग्यू किया है कि गोडसे अकेले नहीं थे, सिर्फ हिंदू महासभा के साथ नहीं जुड़े थे, उनके राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ उतने ही लिंकेजेस थे जितने उनके महासभा के साथ थे।
जी बिल्कुल।
और एक अगर आप गोडसे के लाइफ के पूरे जर्नी को देखेंगे तो आपको दिखेगा कि गोडसे धीरे धीरे जब वो RSS के फोल्ड में आते हैं, उससे पहले वो सावरकर के साथ उनका संपर्क हुआ था, फिर वो कट गए थे, फिर RSS के फोल्ड में आते हैं,
जी। जी। रत्नागिरी में सबसे पहले वो मेरे ख्याल से सावरकर से मिले थे, जब रत्नागिरी में वो एक तरह से सावरकर इंटर्न थे कि वहाँ पे उसके बाहर नहीं जा सकते डिस्ट्रिक्ट में।
सावरकर से मिले, उनके पिताजी का, जी हाँ। बिल्कुल। और फिर जब वो सांगली में RSS ज्वाइन करते हैं 34 में, वहाँ से उनका जर्नी शुरू होता है सही मायने में।
जी। एज स्वयंसेवक।
एज स्वयंसेवक और सावरकर के प्रोटेजी के रूप में भी वो 1937 में जब सावरकर के ऊपर से रेस्ट्रिक्शन हटाया जाता है, सावरकर के मूवमेंट और उसके पॉलिटिकल एक्टिविटी के ऊपर से 1937 में, उस समय में वो हिंदू महासभा मतलब सावरकर के भी, क्योंकि वो मिले हुए थे और सावरकर के क्लोज नहीं बोलेंगे, लेकिन सावरकर का अपने आप को शिष्य मानते थे, लेकिन वो बेसिकली स्वयंसेवक थे।
जी।
तो अब आप देखेंगे कि ये जो जर्नी है वहाँ से, वो जर्नी 34 से, उसमें कैसे धीरे धीरे उनके अंदर गांधी के प्रति एक नफरत भरा गया, नंबर वन। नंबर टू, कैसे हिंदू राष्ट्र बनाना है जब अंग्रेज भारत छोड़ के जाएंगे, तो ये जो डिजायर है जो हिंदुत्व फोर्सेस का था, इसके प्रति वो काफ़ी ज़्यादा ऑब्सेस्ड होते चले जा रहे थे। और जब आप उस पूरे प्रोसेस को देखेंगे कि कैसे वो बाद में जब वो हिंदू महासभा ज्वाइन भी करते हैं तो संघ का कार्यकर्ता बने हुए हैं, और और ये चीज़ सावरकर ने, गोडसे ने अपने कन्फेशन में भी कहा, जो कोर्ट के ट्रायल कोर्ट में नहीं, ट्रायल कोर्ट से पहले जो उनका स्टेटमेंट था, जो इंटरोगेशन स्टेटमेंट था, उसमें भी उसने कहा, और जो रिकॉर्ड सीज किए गए नागपुर में जो RSS का हेडक्वार्टर है वहां से gandhi assassination के बाद, उन रिकॉर्ड्स में भी ये बात साफ दिखता है कि 1938 में जब गोडसे फॉर्मली हिंदू महासभा के एक्टिव मेंबर के रूप में इमर्ज करते हैं, उसके बाद के सालों में जो मीटिंग्स हुए RSS के, उसमें ये मौजूद हैं और काफी प्रोमिनेंट तरीके से मौजूद हैं।
जो उनका जो स्टेटमेंट था ट्रायल कोर्ट में जो उन्होंने जी। जो इंट्रोगेशन जो। हैदराबाद में जो हिंदू महासभा का जो नहीं जी।
पुणे में जो मीटिंग्स, पुणे में जो मीटिंग्स हुए RSS के, जो उन रिकॉर्ड्स में उन, उन जो रिकॉर्ड सीज किए गए RSS के हेडक्वार्टर से, उनमें ये इस बात का जिक्र है।
ना उसके बाद आप और आगे चलेंगे 1942 में जब हिंदू राष्ट्र दल बनता है तो हिंदू राष्ट्र दल अगर आप सही मायने में देखेंगे उसको, जो हम ये सारे
जी। गोडसे हिंदू राष्ट्र दल बनाने में काफ़ी उनकी इन, उनकी सेंट्रल रोल थी।
उनकी रोल तो थी, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था एक दूसरा शख्स जिसका नाम प्रो RSS राइटर्स लिखने में डरते हैं, और वो हैं काशीनाथ भास्कर लिमये।
हम्म। जी।
जहां एक तरफ सावरकर
जो संघ के अंदर गोडसे के गुरु भी थे, जो एक तरह से इंडक्ट करने में इंस्ट्रूमेंटल थे।
गुरु भी थे, बिल्कुल, और वो संघ चालक थे महाराष्ट्र प्रांत के, संघ के महाराष्ट्र प्रांत के, जो उस समय में बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता था।
जी।
यहां तक कि 1940 में जब हेडगेवार का डेथ हुआ तो गोलवलकर का जो सक्सेशन हुआ उसमें भी काशीनाथ भास्कर लिमये का इंपॉर्टेंट रोल है।
जी। हम्म। जी।
अब आप देखिए कि इस पूरे प्रक्रिया में इवन 1934 में जब गोडसे अखबार निकाल रहे हैं तो एक अखबार अग्रणी के नाम से पुणे में शुरू होता है जो गोडसे और आपटे निकाल रहे हैं, और लिमये उसी समय में विक्रम के नाम से सांगली में निकाल रहा है।
जी।
लिमये सांगली से ऑपरेट कर रहे थे। फाइनली आप देखेंगे लास्ट तक इवन जब वो फांसी पे चढ़ने जाते हैं तो गोपाल गोडसे जो उनके भाई थे, जो उस समय अंबाला जेल में ही थे, वो लिखते हैं कि ये RSS का जो प्रेयर है उसका पहला चार पंक्ति गाते हैं दोनों और फिर फांसी के तख्ते पे जाते हैं।
जी। जी।
ना ये बात RSS वालों ने गोल, गोपाल गोडसे बार बार बोलते रहे इस बात को, लेकिन RSS वाले खारिज करते रहे इस बात को। लेकिन आप अगर 16 15 नवंबर 1949 को फांसी पड़ा और 16 नवंबर का टाइम्स ऑफ इंडिया उठा के देखें, उसमें जो रिपोर्ट छपा है एग्जैक्टली यही बात छपा है।
जी। जी। बिल्कुल। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात। आज के दौर में स्वतंत्र मीडिया पर तलवार लटक रही है। खबरों को मानो दबाने की कोशिश लगातार हो रही है। ऐसे में स्वतंत्र पत्रकारिता के माध्यमों को बचाना समय की आवश्यकता है। न्यूज़ क्लिक में हम खबर लाते हैं अलग-अलग सेक्टर्स की, मजदूर बहनों और भाइयों की, किसानों की, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की। शायद ही मजदूर वर्ग के किसी को छोड़ा जाता है। हम न केवल राजनीति पर बल्कि विज्ञान, कृषि एवं टेक्नोलॉजी की खबरों को भी उजागर करने की कोशिश करते हैं। ऐसे में हमें यानी कि न्यूज़ क्लिक को आपके समर्थन की बहुत ज़रूरत है। हमारी स्वतंत्र पत्रकारिता को समर्थन दें, हमें सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए लिंक पर जाएं और अपना समर्थन दें। ये लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद है। और अब कार्यक्रम का शेष भाग।
हाँ, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कोई लोन वोल्फ नहीं था। ये एक प्रोसेस का नतीजा था जिसमें कि गांधी का हत्या हुआ।
मेरे ख्याल से ए, एक चीज़ ये आप जो बता रहे हैं ये मेरे ख्याल से श्रोताओं को बताना बहुत ज़रूरी है कि जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की जो प्रार्थना की जो ज़िक्र कर रहे हैं आप ये उन्नीस में अडॉप्ट की गई ये संस्कृत में है।
जी। बिल्कुल।
उसके पहले ये मराठी में होती थी जो संस्कृत इनकी जो प्रार्थना थी। तो उनतालीस के बाद अगर गोडसे की RSS के साथ कोई कनेक्शन नहीं होती 39 के बाद से तो वो ये प्रार्थना नहीं जान सकते थे।
हाँ। बिल्कुल।
तो इससे साफ़ ज़ाहिर होता है कि चूँकि उनको प्रार्थना पता थी तो उसका मतलब है कि आफ्टर 39 1939 उनके रेगुलर इतना टच में रहे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कि उनको उनकी प्रार्थना एकदम मेमोराइज हो गई।
हाँ। बिल्कुल। और इसमें एक चीज़ और ऐड करना चाहेंगे हम कि जो पहला इंस्टेंस मिलता है जहाँ की गोडसे RSS के मेंबर के रूप में दिखते हैं वो 1938 है।
जी।
प्रार्थना अडॉप्ट करने से एक साल पहले।
पहले।
अब हुआ क्या है कि इस RSS को गोडसे से अलग दिखलाने के चक्कर में एक मिथ तो ये बना कि वो अलग था। उसने काफ़ी पहले छोड़ दिया था। जब उसने हिंदू महासभा छोड़ा तो उसने ज्वाइन किया तो उसने RSS छोड़ दिया।
अच्छा एक चीज़ जो क्लैरिफाई करना चाहूँगा मैं कि अक्सर जब हम लोग बात करते हैं कि वो इसके मेंबर थे हिंदू महासभा के मेंबर थे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के नहीं थे तो क्या उन दिनों में 1925 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन होता है हिंदू महासभा तो उसके पहले से थी मतलब नाइनटीन फाइव सिक्स में बनी थी उसके बाद से डिफंक्ट हो गई थी काफ़ी सालों से फिर रिवाइव किया गया। तो क्या इन संगठनों के कोई फॉर्मल मेंबरशिप होती थी? क्योंकि हमको ये भी रिकॉर्ड देखने को मिलता है लेट नाइनटीन ट्वेंटीज़ में कि कहीं कांग्रेस का कोई सेशन हो रहा है वहाँ रिपोर्ट्स होती हैं कि हेडगेवार भी वहाँ पे मौजूद हैं एज बतौर वॉलंटियर। तो बड़ा फ्लूइडिटी थी उस समय के संगठनों में चाहे वो कांग्रेस हो हिंदू महासभा हो या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो। तो इतना इंसुलरली के अलग हो सकते हैं?
नहीं, यहाँ पे हम एक बात बोलना चाहेंगे कि इस बात को जहाँ तक कांग्रेस और हिंदू महासभा का सवाल है, इनका फॉर्मल मेंबरशिप होता था।
जी। जी। जी।
और RSS के अंदर कोई फॉर्मल मेंबरशिप नहीं होता था।
फॉर्मल मेंबरशिप नहीं होता था कोई फॉर्म नहीं भरा जाता था।
नहीं, फॉर्म नहीं भरा जाता था।
कोई पैसे कोई दान दे के मेंबर बन रहे हैं ऐसा कुछ नहीं होता था।
लेकिन नहीं, हाँ, नहीं था। लेकिन इनके जो रिकॉर्ड्स हैं, जो इनके मीटिंग्स के जो रिकॉर्ड्स हैं,
उसमें कौन कौन ने भाग लिया उनमें नाम
उनका नाम है और उनका पद है।
जी।
जिसे 1939 का जो रिकॉर्ड है, जो ये सब रिकॉर्ड्स, हम उन रिकॉर्ड्स की बात कर रहे हैं जिसको सीज किया गया RSS के हेडक्वार्टर से।
जी। जी।
उसमें गोडसे को बतलाया गया है, उस वहां पे ओरिजिनल RSS मेंबर्स का मीटिंग हुआ था, जिसमें गोडसे सांगली के ओरिजिनल RSS मेंबर के रूप में उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
राइट।
1940 में का जो रिकॉर्ड है उसमें बतलाया जा रहा है कि RSS के ऑर्गेनाइजर के रूप में गोडसे उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हाँ तो इसका मतलब ये हुआ कि गोडसे ऐसा भी नहीं था कि कोई बहुत ही इनसिग्निफिकेंट स्वयंसेवक था। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हैं उस मीटिंग्स का तो इनफैक्ट 1940 का जो मीटिंग है उस रिकॉर्ड में तो गोलवलकर मौजूद हैं काशीनाथ भास्कर लिमये मौजूद हैं काफ़ी लोग हैं उसमें मौजूद तो यानी कि कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग रहा होगा।
जी।
अब उस इंपॉर्टेंट मीटिंग में अगर तीसरा चौथा नाम गोडसे का है उस लिस्ट में और एज ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजर का के रूप में उसमें लिखा हुआ है N V Godse tailor organiser Sangh Rashtriya Swayamsevak Sangh वो टेलर थे।
हम्म।
और तो इसका मतलब है कि बहुत ही मतलब लोकल लेवल पे उनका एक इंपॉर्टेंट एक इंपॉर्टेंट पोजीशन था।
था।
और बहुत ही और इनफैक्ट पूना में तो बहुत ही इंटरेस्टिंग था कि बहुत ही फंक्शनल रिलेशनशिप था। उनका जो दुकान था टेलरिंग का उस हाँ बिल्कुल संघ का
हम्म। वहाँ पे तो मतलब शायद यूनिफॉर्म आपने लिखा है कि संघ के यूनिफॉर्म बल्कि मतलब होलसेल में मतलब बल्क में वहीं पे सिलाई होती थी तो उससे उनकी आमदनी भी होती थी और
हाँ बल्क में हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है हाँ
आइडियोलॉजिकल प्रोपगेशन भी होता था।
भी होता था हाँ
तो ये चीज़ साबित हो जाती है पॉइंट नंबर वन कि गोडसे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ नहीं छोड़ दिए थे और उनके लिविंग कनेक्शंस थे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जब उन्होंने गांधी की हत्या की।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसको एस्टैब्लिश करने के बाद हम दूसरे लेवल पे आते हैं कि गांधी की हत्या की प्लानिंग क्या वो अचानक से दिसंबर 1947 जनवरी 1948 की घटनाओं के बाद एकदम से उनके दिमाग में आया या फिर ये एक तरह से काफ़ी प्लान्ड कुछ सालों से एक ट्रैक चल रहा था कि गांधी को समाज से दुनिया से हटाना है। और उनको हटाने का एक ही तरीका हो सकता था उनकी हत्या करके।
देखिए ये जो मोटिवेशन है इसको समझने के लिए ये देखना होगा कि गांधी असैसिनेशन हुआ क्यों? आ, गांधी की हत्या सारे रिकॉर्ड्स को देखने के बाद मुझे जो दिख रहा है वो ये कि गांधी की हत्या परिणति था एक दो आइडियाज के बीच में क्लैश का। और वो
राष्ट्र और नेशनहुड के आइडियाज़ के प्रति जो पर्सपेक्टिव है उसमें क्लैश था।
के हाँ हाँ उसके क्लैश था और ये क्लैश पिछले पिछले 25 सालों से लगभग चल रहा था ग्रो कर रहा था। एक पहले हत्या के पहले बिल्कुल जी।
उनकी हत्या के पहले मतलब 48 के पहले से 25 सालों से।
जिसमें एक सेक्शन जो हिंदुत्ववादी फोर्सेस थे RSS, हिंदू महासभा, ये लोग चाहते थे कि इंडिपेंडेंस के बाद भारत हिंदू राष्ट्र बने। और दूसरा सेक्शन जो नेशनलिस्ट लोगों का सेक्शन था, जिसके सुप्रीम लीडर गांधी थे, ये चाहते थे कि देश एक सेकुलर डेमोक्रेसी के रूप में ग्रो करे। हत्या जो था वो एक डेस्परेट अटेम्प्ट था उस हर्ड, एक हर्डल को हटाने का, उस क्लैश को रिजॉल्व करने का।
हम्म
उस समय लगा कि शायद हो गया, क्योंकि जिस तरह से लोगों ने रिस्पॉन्ड किया उससे लगा। बाद में हालांकि हिस्ट्री दूसरी तरह से बढ़ गया आगे, लेकिन अगर आप ये देखें कि ये दो आइडियाज के बीच का क्लैश था, जो दो आइडिया ग्रो कर रहे थे काफी समय से, तो आप पाएंगे कि इसके कुछ आ, हम कुछ उदाहरण भी देना चाहते हैं, कुछ स्पेसिफिक इंस्टेंस भी देना चाहते हैं कि जैसे जुलाई फोर्टी सेवन में पुणे में एक मीटिंग हो रहा है
हम्म। जी। हम्म। जी।
जिसको प्रेजाइड ओवर कर रहा है एन डी आपटे, और जहां पे मुख्य वक्ता के रूप में गोडसे मौजूद है।
हम्म।
उस मीटिंग में ये एक ओपन मीटिंग था जिसमें कि संघ के लोग थे काफी और हिंदू महासभा के भी लोग रहे होंगे। तो उसमें गोडसे ने कहा कि भाई संघ के लोगों का ये कहना है कि गांधी और नेहरू हिंदू राष्ट्र बनने में बाधक हैं, सबसे बड़े बाधक हैं, इनको एलिमिनेट करना जरूरी है।
सबसे बड़े बाधक।
ये बात
तब तक हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुआ है।
आजाद नहीं हुआ था। काका कानितकर वहां मौजूद थे जो कांग्रेस के काफी सीनियर लीडर थे, और उन्होंने उसी समय एक दिन बाद ही चिट्ठी भी लिखा, जो चीफ मिनिस्टर, जिनको प्राइम मिनिस्टर उन दिनों बोला जाता था बॉम्बे प्रोविंस के, खरे खेर खेर जो थे उनको लिखा था उसने चिट्ठी भी।
प्रोविंस के।
उसके बाद आप फर्दर आगे आइए, आप देखेंगे कि आठ दिसंबर 1947 में गोलवलकर दिल्ली के एक क्लोज डोर मीटिंग में, संघ का क्लोज डोर मीटिंग में वो बोल रहे हैं कि अगर हमको कंपेल किया गया तो we know how to silence Gandhi.
जी। हम्म।
ये सब आइसोलेटेड चीजें हैं जिनके लिंकेज हम नहीं बतला पाएंगे क्योंकि गांधी मर्डर के कॉन्स्पिरेसी एंगल को इन्वेस्टिगेट नहीं किया गया उस समय। अब आप देखिए कि जब उसके तीन हफ्ते के बाद दिसंबर के अंत में गोडसे और आपटे गांधी मर्डर करना है इसके ऊपर काफी चर्चा करना शुरू कर दिया इन लोगों ने। सवाल ये था कि कौन मारेगा, और ये सवाल रिजॉल्व होता है दो जनवरी को, जब ये दोनों जाते हैं अहमदनगर, करकरे के पास बैठते हैं, करकरे बोलता है कि पहवा मारेगा।
हम्म। और पहवा मारेगा।
फिर जो प्रोसेस हुआ वो तो आपको पता है।
पहवा जो जो रिफ्यूजी होके आए थे तो उनका एक पर्सनल वेंडेटा का भी एंगल था कि मेरे साथ बहुत गलत हुआ है और मेरे साथ जो गलत हुआ है वो गांधी की वजह से हुआ है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल था, एक एंगर था, गलत हुआ, हाँ बिल्कुल। और वो एक यंग लड़का था और नहीं थी समझ की, समझ उनको राजनीति की।
राजनीति की कोई खास समझ नहीं थी, लेकिन वो बहुत कॉन्फिडेंट नहीं है, इसीलिए 20 जनवरी 1948 का जो प्लान्ड एक्शन था वो बॉच हो जाता है।
बिल्कुल, उससे एक रात पहले उनको बताया जाता है पहवा को।
जी।
ये लोग छुपा के रखते हैं पहवा से, मदन लाल पहवा से ये सारी बातें छुपा के रखते हैं कि पहवा को इस काम को करना है।
जी।
19 तारीख की रात में करकरे जो उसका एक तरह से बोले कि सारा खर्चा वही संभाल रहा था, करकरे ही, उसी पे डिपेंडेंट था पहवा।
उसे बताते हैं,
रात में वो आता है करकरे उसके पास, वो सो सोने जा रहा था, उससे पूछता है कि कल तुमको मारना है गांधी को, तुम मार पाओगे? उसने मना कर दिया।
हम्म।
तब फिर ये सारा कुछ, तब फिर ऑल्टरनेट प्लान बनता है और जो कि फिजल आउट कर जाता है।
तब एक ऑल्टरनेट प्लान बनता है। तो सवाल ये उठता है कि गांधी इसी बीच में जो चल रहा था और जो 20 जनवरी को जो हुआ, इसके बीच में एक और अहम घटना होती है। गांधी जी अपने जिंदगी के आखिरी अनशन पे बैठते हैं। इसमें मुख्य पहली बात तो ये कि गांधी जी किसी से डिस्कस नहीं करते हैं, ना नेहरू, ना पटेल, ना और कोई थर्ड पार्टी से। इसमें अनशन जो है कि सांप्रदायिक दंगे खत्म करो, सब कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव्स इकट्ठे बैठ के प्लेज लो, और जो पार्टीशन प्रोसेस के एग्रीमेंट द्वारा जो एग्रीड था कि भारत सरकार को एक सर्टन अमाउंट ऑफ मनी जो पाकिस्तान सरकार को रिलीज करना था, जिसको रोक दिया गया था, उसको रिलीज करो। तो इसने भी तो गुस्सा बढ़ाया होगा क्या?
यहाँ पे यही इशू
ये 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 इमीडिएट ट्रिगर बन जाता है क्या?
नहीं था, ये इमीडिएट ट्रिगर। इनफैक्ट कोर्ट में जो गोडसे ने स्टेटमेंट दिया उसमें उसने इसी को कारण बतलाया।
जी, ओके। जबकि आप मानते हैं कि सिर्फ यही कारण नहीं था,
रिकॉर्ड्स बतला रहे हैं कि ये कारण नहीं था।
कि काफी पहले से दिमाग में चल रहा है।
एग्जैक्टली, आप दो तारीख को मीटिंग हो गया, ये गांधी जी बैठे हैं भूख हड़ताल पर तेरह जनवरी को।
जी।
उससे पहले तो किसी को पता नहीं था कि गांधी जी भूख हड़ताल पर बैठने जा रहे हैं, यानी कि तेरह जनवरी को इसके दिमाग में आया ये बात, इसके हिसाब से जो उसने कोर्ट में कहा गोडसे ने।
बिल्कुल जी जी। लेकिन तब तक ऑलरेडी 20 जनवरी का प्लान बन चुका था,
लेकिन लेकिन ऑलरेडी नहीं, हाँ बीस जनवरी का प्लान तब तक हाँ बन चुका था, बीस जनवरी का बिल्कुल बन चुका था, आ, क्योंकि बीस जनवरी को खरे के बेटे बेटी की शादी थी तो उसका वो इस्तेमाल करना चाहता था गोडसे और आपटे।
बन चुका था।
उन लोगों ने वहाँ पे बोल दिया पुणे में कि हम जा रहे हैं नागपुर और आ गया वाया बॉम्बे दिल्ली।
हम्म। आ गए दिल्ली दिल्ली।
हाँ तो ये एक झूठ था जिसको प्रचारित किया गया।
तो इस
गोडसे ने इसको बोला कोर्ट में और उसके कारण थे। मैं इनफैक्ट एक मिनट लेना चाहूँगा उस कारण को बतलाने के लिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है कि गोडसे क्यों बोल रहा है ये चीज़।
श्योर
देखिए पूरा जो कोर्ट का केस देखेंगे तो आप पाएँगे कि गोडसे गोडसे कोशिश कर रहा है कि ये जो कॉन्स्पिरेसी एंगल है अपने सारे को एक्यूज्ड को वो एक बरी किया जाए।
एक के बाद बरी किए जा रहे हैं।
ये तभी हो सकता था जब वो ये बोले कि मैंने किया किसी को पता भी नहीं था।
हम्म।
और सिर्फ़ मैंने ये मेरा डिसीज़न था जो मैंने किसी का शेयर भी नहीं किया था। इस चीज़ को स्टैब्लिश करने के लिए उसने बहुत सारे झूठ बोले कोर्ट में और इसीलिए अगर आप कोर्ट के जजमेंट को गोडसे के कोर्ट में दिया गया स्टेटमेंट के साथ टैली करेंगे तो आप पाएँगे कि कोर्ट के जजमेंट जज ने गोडसे के सारे क्लेम्स को खारिज कर दिया।
जी। हम्म। क्यों?
जो झूठ था जब जीरा हो रहा था कोर्ट में तो गोडसे सिर्फ़ हाँ और ना में जवाब दे रहा है।
हम्म।
हाँ किसी भी चीज़ पे सीधा बोल रहा नहीं ये गलत है मैं नहीं सहमत हूँ ये। लेकिन वो किसी भी जगह पे जिरह में वो एंटर नहीं कर रहा है।
हम्म।
हाँ तीसरी तरफ़ आप देखेंगे कि जमुना दास मेहता जो लॉयर थे और आ, आ, सावरकर के बहुत क्लोज थे एक दूसरे लॉयर उस ग्रुप के डिफेंस लॉयर्स का जो टीम था उसके पीएल इनामदार वो लिख रहे हैं कि जमुना दास मेहता के साथ बैठ के गोडसे ने वो स्टेटमेंट तैयार किया।
हम्म। सावरकर के भी करीब थे। हम्म। जी।
हम्म, तो इसका मतलब है ये इंग्लिश में था और इनफैक्ट नहीं जानते थे इसीलिए उस समय हिंदू महासभा के एक उच्च पदाधिकारी थे।
किस भाषा में था वो स्टेटमेंट? जी। तो गोडसे उतने अच्छी अंग्रेज़ी जानते थे?
आ, मैं उनका नाम भूल रहा हूँ देशमुख या देश पांडे किताब में उसका ज़िक्र है।
जी जी।
आ, उसने जब सुना गोडसे को इतना अच्छा अंग्रेज़ी में बोलते हुए एक्चुअली उसने पढ़ा
हम्म।
तो उसको बहुत आश्चर्य हुआ। और ये बात उसने एक इंटरव्यू में बोला भी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एक झूठ जो था वो झूठ एक कॉन्स्पिरेसी एंगल को खत्म करने के लिए कई झूठ जो बोले गए उसमें से एक झूठ ये भी था।
सो, हमने एस्टैब्लिश किया अभी तक आपसे बातचीत करके कि गोडसे ने अपने लिंक्स राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से नहीं तोड़े थे कि ये दूसरी बात जो एस्टैब्लिश हुई है कि जो कॉन्स्पिरेसी गांधी की हत्या थी कोई स्पॉन्टेनियस एक्ट नहीं था बल्कि एक सोचा समझा इरादा था काफ़ी समय से हो रहा था।
कई जगह हमको रेफरेंसेस मिलते हैं कि आपटे और गोडसे 1944 में भी जब गांधी जी पंचगनी जाते हैं वहाँ पे जाके उनको अटैक असैसिनेट तो नहीं कहा जा सकता लेकिन जाके वहाँ एक राउडिज्म करते हैं तो वो राउडिज्म भी एक तरह से मेरे ख्याल से माना जा सकता है कि मतलब उनको पॉलिटिकली डेनिग्रेट और ख़त्म करने के राजनीतिक तौर पे ख़त्म करने की एक प्रयास है।
नहीं कहा लेकिन हाँ।
तो आप फिजिकली किसी को ख़त्म कर सकते हैं या आप, आप उसको पॉलिटिकली असैसिनेट भी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से मैं ये मानूँगा कि पंचगनी की जो इंसिडेंट थी वो एक तरह से पॉलिटिकल असैसिनेशन का एक प्रोसेस था। ये दो बातें हम एस्टैब्लिश कर पाते हैं। एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो टच करने की ज़रूरत है सावरकर क्या जानते थे? आपका शोध क्या बताता है?
देखिए ये एक इम्पोर्टेंट इशू है।
ये सवाल असल में बहुत हाँ, महत्वपूर्ण हो जाता है हाँ। क्योंकि सावरकर को एक तरह से आजकल देश के सबसे अग्रणी राष्ट्रवादियों के तौर पर पेश किया जा रहा है।
बिल्कुल। यहाँ तक कि गांधी आ, से जुड़े हुए एक प्रतिष्ठान जो मैगजीन निकालते हैं उसके कवर पे भी सावरकर को दिया गया है अभी हाल में।
जी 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 जी
तो सावरकर को बेनिफिट ऑफ़ डाउट मिला कोर्ट में और उन इसलिए उनको एक्विट कर दिया गया क्योंकि आ, किसी ने भी अप्रूवर का जो पूरा स्टेटमेंट था उसको सपोर्ट नहीं किया किसी भी गवाह ने और मतलब जो आ, आ, जिन गवाह को वहाँ पे लाया गया।
जी। इसलिए उनको एक्विट कर दिया जाता हम्म।
बाद में कपूर कमीशन जब बना
जी कपूर कमीशन के में क्या बोला जाता?
कपूर कमीशन ने तो साफ़ साफ़ कहा कि सावरकर का इसमें रोल था। सावरकर और उसके आसपास के लोगों ने ही पूरा कॉन्स्पिरेसी किया था।
जी।
हम्म। अब ये बात भी सही है कि गांधी मर्डर का इन्वेस्टिगेशन जो गांधी मर्डर कॉन्स्पिरेसी का इन्वेस्टिगेशन एक्चुअली अगर उस समय हुआ होता जिस समय गांधी की हत्या हुई तो बहुत सारी बातें आती।
हम्म।
मुझे नहीं पता है क्यों वो नहीं हुआ उस तरह से लेकिन ये फैक्ट है कि उस पूरे इन्वेस्टिगेशन में जबकि इन्वेस्टिगेशन का एक सेंटर नागपुर था दूसरा मेन सेंटर बॉम्बे था प्लस दिल्ली में तो हो ही रहा था।
जी। जी।
हम्म। अब नागपुर से जो पेपर सीज किए जा रहे थे वो बहुत कुछ बतला रहे थे।
हम्म।
अगर उनको तरीके से फैक्टर इन किया जाता प्रोसिक्यूशन के द्वारा तो पॉसिबल था कि एक लार्जर कॉन्स्पिरेसी जिसकी बात नेहरू बार बार करते रहे नेहरू और नेहरू बार बार कहते रहे इस बात को कि ये सिर्फ़ एक दो लोगों का काम नहीं है इसके पीछे एक बड़ा कॉन्स्पिरेसी है।
एक लार्जर कैनवस देखने को मिलता कि क्या हुआ था एग्जैक्टली
उनकी चिट्ठियों में उनके प्राइवेट पेपर्स में आप देखेंगे कि वो चिट्ठी लिख रहे हैं पटेल को सरदार पटेल को जिसमें वो लिख रहे हैं ये चीज़ लेकिन कुछ हो नहीं रहा था।
जी।
क्यों नहीं हो रहा था? ये अपने आप में एक रिसर्च का मुद्दा है इसमें हम नहीं जाना चाहेंगे।
नहीं इसके बारे में तो मतलब मतलब हाँ हम नहीं जा सकते हैं लेकिन इसी के साथ एक और चीज़ होता है। आपने कपूर कमीशन के रिपोर्ट की बात की। कपूर कमीशन का रिपोर्ट सबमिट होता है 1969 में।
जी।
एक लगभग मोटे तौर पे जो एक बहुत पॉपुलर फ्रेज जो ठक्कर कमीशन इंदिरा गांधी की हत्या के बाद जो कमीशन बैठी थी, उसने एक फ्रेज यूज किया था, needle of suspicion pointed at so and so. तो सेम चीज कपूर कमीशन भी बोलती है, वो फ्रेज नहीं इस्तेमाल करती, लेकिन हम वो कर सकते हैं उसके हिसाब से भी needle of suspicion pointed at Savarkar. Savarkar की तब तक मृत्यु हो चुकी है, लेकिन फिर भी उस असैसिनेशन केस को खोला क्यों नहीं जाता, और ना खोल के ही नहीं सिर्फ, लेकिन ठीक एक साल के अंदर सावरकर का पॉलिटिकल रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस सरकार द्वारा शुरू होता है, पोस्टेज स्टैंप बन जाता है सावरकर का।
हो चुके थे।
तो ये सब चीजों को देख के लगता है कि इतिहास में एक कांस्टेंट षड्यंत्र का होता रहा
और षड्यंत्र तो ठीक है, षड्यंत्र तो हाँ हाँ बिल्कुल हाँ, संघ के द्वारा ये चीज बहुत ज्यादा हुआ है।
कि वॉश out, you know, iron out कर देने का, कि मतलब सच्चाई को पता ना चले किसी को। जी।
आप देखेंगे कि
और संघ के अपने कोलैबोरेटर्स अलग अलग लेवल्स पे ऑब्वियसली रहे होंगे, सरकार में भी रहे होंगे, जिसकी वजह से ये हो पाया।
लेवल पे मौजूद है। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
अब आते हैं हम एक आखिरी सवाल में। आपने सही कहा कि ये चीज़ों को जो एस्टैब्लिश किया आपने, आपने कहा कि सही इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ, लेकिन कल्पना करते हैं हम, कल्पना करने से हमें कोई रोक नहीं सकता। कल्पना करते हैं कि कोई हिंदुस्तान में ऐसी हुकूमत आ जाए जो गांधी हत्याकांड को दोबारा से इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश कर, चाहती है या चाहती है, और उनमें से कुछ लोग आपको पूछते हैं, चूंकि आपने इतने साल बिताए हैं इसको स्टडी करने के लिए, कि हम ये करना चाहते हैं, आप हमको एडवाइस करिए हम किन पहलुओं को री इन्वेस्टिगेट करें, किन को री ओपन करें, तो आप उनको क्या बोलेंगे, किन चीजों को देखें?
देखिए, एक तो ये ज़रूरी है कि कॉन्स्पिरेसी एंगल, किस तरह का कॉन्स्पिरेसी हुआ, कौन-कौन एक्चुअली इन्वॉल्व थे उस कॉन्स्पिरेसी में और उनका क्या रोल था, इसको इन्वेस्टिगेट करना बहुत ज़रूरी है।
जी।
देखिए, गांधी कोई दूसरे लीडर नहीं है, हाँ, कोई ये भी एक आम लीडर नहीं है।
नहीं, हाँ।
गांधी इस देश की आत्मा है।
जी।
उस आत्मा को मारने की कोशिश की गई। तो ये ज़रूरी है कि लोगों को पता चले कि कौन लोग थे उसमें।
जी।
पहली बात तो ये। दूसरी बात कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि जिसने गांधी की हत्या किया वो कौन था, उसका लिंकेजेस क्या-क्या थे, किस ऑर्गेनाइजेशन का आदमी था वो, ये बात बिल्कुल पॉलिटिकल चेन क्या था, कैसे ये सारा हेट्रेड उसके दिमाग में भरा गया कि वो जो राष्ट्रपिता हैं, जिन्होंने जो फ्रीडम मूवमेंट के सबसे बड़े नेता थे, आ, उनका हत्या करना, दुहाई दी जाती है, उनका हत्या करने का सोचता है।
जी। पॉलिटिकल चेन क्या थी, जी, जिनके नाम पे दुनिया में दुहाई दी जाती थी।
और कौन लोग थे जो इस आदमी को, क्योंकि गोडसे हम जानते हैं, अगर उसका आप लाइफ हिस्ट्री देखेंगे तो गोडसे जो है वो कोई भी डिसीजन खुद नहीं लेता है, वो हमेशा एक लीडर ढूंढता है, कोई उसको लीड करने वाला होना चाहिए।
जी। हाँ, गोडसे कभी लीडर नहीं थे, लीडर मटेरियल नहीं थे, ना गोडसे ना नारायण आप्टे।
कभी लीडर नहीं था। हाँ, शुरू में बिल्कुल नहीं, नारायण आप्टे फिर भी मान लेंगे कुछ हद तक, लेकिन लीडर तो वो नहीं था। तो कौन उसको लीड कर रहा था इस काम को करने के लिए? हम जानते हैं कि सावरकर ने जब जब मदन लाल ढींगरा ने लंदन में कर्जन विली का हत्या किया, तो उस समय में आ, इस बात का जिक्र इनफैक्ट
जी, कहा जाता है कि मतलब बिल्कुल मतलब
कहा नहीं जाता है। इनफैक्ट जो सावरकर के ऑफिशियल बायोग्राफर हैं धनंजय कीर, उन्होंने पहला वॉल्यूम जब सावरकर जिंदा थे 1950 में आया, जिसमें इसका जिक्र नहीं किया,
हाँ, उन्होंने तो साफ लिखा है, बिल्कुल अर्जुन के कृष्ण के तौर पर पेश करते हैं उनको।
ठीक है, लेकिन उनके मरने के बाद उसका रिवाइज्ड वॉल्यूम उसने निकाला सावरकर के बायोग्राफी का।
हाँ जी।
1966 के शुरू में फरवरी के आसपास शायद सावरकर का देहांत हुआ था, और 66 के अंत में अक्टूबर नवंबर दिसंबर के आसपास रिवाइज्ड वॉल्यूम आया धनंजय कीर का, जिसमें वो मेंशन कर रहे हैं कि सावरकर ने उसको पिस्तल दिया, लो इससे मारो, अगर तुम नहीं मार पाए तो मुझे चेहरा मत दिखलाना।
जी। जी,
हम्म। अब ये जो पीछे से रह के जो बैक स्टेज ऑपरेटर के रूप में सावरकर वहां दिखते हैं, क्या यहां भी वो थे?
तो सवाल यही उठता है, इसको इन्वेस्टिगेट करने की ज़रूरत है कि अगर मदनलाल ढींगरा का एक्ट एक्ट वन था तो क्या गोडसे का एक्ट एक्ट टू और फाइनल एक्ट सावरकर के पॉलिटिकल वायलेंस के तौर पर को प्रोवोक करने के तौर पर था या नहीं, इसको इन्वेस्टिगेट करने की बहुत ज़रूरत है।
जी।
आ, हमसे बात करने के लिए बहुत धन्यवाद धीरेन्द्र, आपने बहुत ही सूक्ष्म और बिल्कुल प्रिसाइज तरीके से चीज़ों को एस्टैब्लिश किया है।
Thank you.
गाँधी जी की हत्या के 75 साल हो गए हैं। क्या हिंदुस्तान की जनता, क्या आप लोग मांग करेंगे कि इसकी इन्वेस्टिगेशन दोबारा से होनी चाहिए? गोडसे के पीछे किसका हाथ था, क्या पॉलिटिकल चेन थी, उसको जानना बहुत ज़रूरी है। ये कार्यक्रम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।